हेलो नमस्कार मित्रों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Bhartiya knowledge में। आज का हमारा वीडियो है सपने में गहने देखने का क्या मतलब होता है। इसके अलावा सपने में जो है गहने की विभिन्न अवस्थाएँ हमारे जीवन पर क्या प्रभाव डाल सकती हैं। इसके अलावा आज हम आपको इस वीडियो में यह भी बताएंगे कि अगर आप सपने में जो है गहने खरीदते हैं या सपने में गहने बेचते हैं या सपने में जो है गहने पहनते हैं या सपने में गहने किसी को पहनाते हैं या सपने में जो है गहने किसी को दान में देते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बात कर लेते हैं सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार सपनों की। तो सपने हमारे भविष्य में घटने वाली घटनाओं के बारे में हमें जानकारी देते हैं। सपने हमें बताते हैं कि आने वाले दिनों में हमारे साथ कौन सी घटनाएं घट सकती हैं। इसके अलावा हम इन घटनाओं से अपने आप को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं सपने में जो है गहने देखने का क्या मतलब होता है, यह सपना शुभ होता है या अशुभ होता है। तो मैं आपको बता दूं, सपने दो प्रकार के होते हैं हमारे जीवन में। एक सपना होता है शुभ सपना, दूसरा सपना होता है अशुभ सपना। सपने में अगर आप गहने देखते हैं तो इसमें कुछ अवस्थाएं जो होती हैं वो आपके लिए शुभ संकेत देती हैं, कुछ अवस्थाएं जो होती हैं वो आपके लिए अशुभ संकेत देती हैं। अब बात कर लेते हैं शुभ संकेत कौन से होते हैं। अगर शुभ संकेतों की बात करें तो शुभ संकेत ये होते हैं, अगर आप सपने में जो है गहने खरीदते हैं तो ये शुभ संकेत होता है। इसका मतलब होता है कि आने वाले दिनों में आपकी जो आर्थिक स्थिति है वो मजबूत हो सकती है। अगर आप एक स्त्री हैं और देखते हैं कि सपने में जो है आपने बहुत सारे गहने खरीदे हैं या सब गहनों की जो है खरीदारी कर रही हैं, तो ये सपना आपके लिए बेहद ही शुभ सपना होता है। इसका मतलब होता है कि आने वाले दिनों में आपको जीवन साथी से कुछ एक्स्ट्रा मिलने की उम्मीद हो सकती है। अब वहीं अगर यह सपना कोई आदमी देखता है और वह किसी ऑफिस वगैरह में जो है एम्प्लॉयमेंट का काम करता है तो उसको जो है प्रमोशन में वृद्धि हो सकती है। वहीं अगर ये बिजनेसमैन कोई सपना देखता है तो उसको व्यापार में लाभ के योग बन सकते हैं। इसके अलावा जो है गड़ा हुआ धन का जो है सूचना प्राप्त हो सकता है या ऐसा कोई कोर्ट कचहरी का जो चक्कर है वो जल्दी से जल्द समाप्त हो सकता है और आपको खुशखबरी मिल सकती है। अब बात कर लेते हैं सपने में जो गहना पहनते हुए देखते हैं। अगर ये गहना जो है, ये सपना जो है अगर स्त्री देखती है तो उसके लिए भी ये शुभ सपना होता है। इसका मतलब होता है कि आने वाले दिनों में उस स्त्री को जो है कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है, उसको जो है कोई नई उपलब्धि मिल सकती है, मान सम्मान में वृद्धि हो सकती है जो उसकी जो है मान प्रतिष्ठा को बढ़ा सकती है। अब बात कर लेते हैं, अगर हम सपने में देखते हैं कि जो है गहने हम किसी दूसरे को पहना रहे हैं तो इसका क्या मतलब होता है। अगर यह सपना स्त्रियों को आता है तो बेहद ही अशुभ सपना होता है। इसका मतलब होता है कि आने वाले दिनों में आपके हाथ से कोई जिम्मेदारी जो है छूट सकती है, आपके मान प्रतिष्ठा को ठेस लग सकती है। तो इसलिए थोड़ा ध्यान रखकर अपने कार्यों को करें और इसके अलावा अपने जो है कार्य की गतिविधि पर भी नियंत्रण रखें। ऐसा होता है कभी कभार जो है आता है कि हम भाववश कुछ ऐसा काम कर देते हैं जो हमें नहीं करना चाहिए।
अब बात कर लेते हैं सपने में अगर हम गहने को जो है किसी और को दान में देते हुए देखें तो इसका क्या मतलब होता है? तो यह भी सपना थोड़ा अशुभ माना जाता है। इसका मतलब होता है कि आने वाले दिनों में आपके घर में जो है आर्थिक तंगी हो सकती है और आपके घर में जो है माता लक्ष्मी जो है गमन कर सकती हैं, प्रस्थान कर सकती हैं, जिससे आपके घर में आर्थिक तंगी आएगी और आर्थिक तंगी के साथ आपकी जो है सेहत को भी नुकसान हो सकता है। अब बात कर लेते हैं अगला सपना कैसा होता है। जैसे अगले सपने में जो है अगर कोई व्यक्ति अपना जो है गहना खो देता है, उसका गहना जो है खो जाता है, प्रिय गहना अगर सपने में देखते हैं कि वो प्रिय गहना खो गया या चोरी हो गया है तो यह सपना कैसा होता है? सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार ऐसा सपना व्यक्ति को आता है तो ये बेहद ही अशुभ सपना होता है। इसका मतलब होता है कि आने वाले दिनों में आपके जो घर या बिजनेस या नौकरी में आपको सेंध लग सकती है, आपकी नौकरी छूट सकती है, आपके घर में जो है चोरी वगैरह हो सकती है। इसके अलावा आपके शत्रु आप पर प्रबल अवस्था से प्रहार कर सकते हैं, इसलिए थोड़ा सतर्क रहें और घरों में जो है सिक्योरिटी बढ़ा दें और इनसिक्योरिटी को दूर करें, क्योंकि ऐसा होता है ना कि ये लापरवाही आपको आने वाले दिनों में जो है भारी पड़ सकती है। अब बात कर लेते हैं खुद को जो है सपने में सोने की दुकान में जब आप घूम रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि आपकी सोने की दुकान है या आप शॉपिंग करने के लिए जो है गहनों की दुकान में घूम रहे हैं, ऐसा सपना कुछ आता है आपको, तो ये सपना कैसा होता है? अगर आपको यह सपना आता है तो सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार ये बेहद ही शुभ सपना होता है। इसका मतलब होता है आने वाले दिनों में आपको नवीन अवसरों की जो है सौभाग्य प्राप्त होगा, आपको नए अवसर मिलेंगे जिस पर आपको अगर आपने उस समय का फ़ायदा उठाया, नए अवसरों का जो है चुनाव अच्छे से किया, तो आने वाले दिनों में आपके मान प्रतिष्ठा में काफ़ी ज़्यादा लाभ हो सकता है। लाभ होने के साथ आपकी जो है सत प्रसिद्धि जो है बढ़ सकती है और आपको अच्छा खासा लाभ भी प्राप्त हो सकता है। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you for watching.